नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, हाल ही में गोविंदा ने एक इंटरव्यू दिया है, जिसमें गोविंदा ने खुलकर इंडस्ट्री के खिलाफ बयान दिया है। गोविंदा ने बताया कि कैसे उनके खिलाफ साजिश रची जा रही थी कि उन्हें लीड एक्टर से कैरेक्टर आर्टिस्ट बना दिया जाए। इसके लिए उन्हें फिल्मों में छोटे-छोटे रोल ऑफर किए जा रहे थे, जो मात्र कुछ ही सीन के रोल थे। यही नहीं, गोविंदा ने आगे कहा कि उन्हें ऐसी फिल्में ऑफर की जाती थी जो बी ग्रेड फिल्मों की तरह अश्लील होती थी, जिनमें स्टोरी के नाम पर सिर्फ कपड़े उतारने का काम हो रहा था। गोविंदा ने हालांकि किसी का नाम नहीं लिया है, लेकिन गोविंदा ने कहा कि बड़े-बड़े बैनर फिल्मों में अश्लीलता दिखा रहे हैं, जिन्हें देख के लगता ही नहीं कि फिल्म या वेब सीरीज देख रहे हैं या पॉर्न मूवी। उन्होंने कहा कि इससे तो अच्छा है कि आप पॉर्न मूवीज ही बनाने लगो, जब इतना ज़्यादा सेक्सी दिखाना है तो। गोविंदा ने हालांकि किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन उनका इशारा एकता कपूर और करण जौहर जैसों की तरफ था। गोविंदा को बी ग्रेड रोल इसलिए दिए जा रहे थे ताकि लोग उन्हें बी ग्रेड एक्टर मान ले और उन पर अश्लील फिल्मों में एक्टिंग करने का ठप्पा लग जाए। गोविंदा ने कहा कि इंडस्ट्री वाले उन्हें भगवान दादा बनाने पर तुले हुए थे, लेकिन उन्होंने सबकी चालाकियों को फेल कर दिया और उनको मुंह तोड़ जवाब दिया। जो लोग पुरानी फिल्में देखते हैं उन्हें पता होगा कि भगवान दादा किसी समय पर ए लिस्टर एक्टर हुआ करते थे, लेकिन उन्हें भी अंत समय में बी ग्रेड मूवी जिसमें डबल मीनिंग डायलॉग बोले जाते थे वैसी फिल्में दी जाने लगी ताकि उनकी इमेज खराब की जा सके। गोविंदा का ये नया बयान ये बताता है कि बॉलीवुड में नेपोटिज्म और ग्रुपिंग अंदर तक अपनी जड़ें जमा चुकी है। बॉलीवुड उन्हीं कलाकारों को प्रमोट करता है जो नेपोटिज्म को सपोर्ट करते हैं या ग्रुपिंग करने वालों की चापलूसी करते हैं।